हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, इस रेमेडी को हफ्ते में सिर्फ दो बार यूज़ कर लेना और आपकी Skin दो बार में ही बहुत ज़्यादा अच्छी होने वाली है। जितनी भी डेड Skin है वो निकल जाएगी, दाग धब्बों की प्रॉब्लम हो या फिर झुर्रियाँ आ गई है, आपके चेहरे पे बिल्कुल भी Glow नहीं है, पिंपल्स के दाग हैं या फिर झाइयों की प्रॉब्लम है, या फिर आप चाहते हैं आपके चेहरे पे बहुत अच्छा निखार आ जाए, तो हफ्ते में सिर्फ दो बार इसे ट्राई कर लीजिए। इससे आपकी Skin पे जितनी भी प्रॉब्लम है वो दूर होने वाली है।
तो इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ आधा चम्मच जो है नारियल का तेल। नारियल का तेल लेना बहुत ज़रूरी है, ये आपकी Skin के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। तो मैंने यहाँ पे आधा चम्मच नारियल का तेल लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ नारियल का बुरादा, जो कि मैंने घर पे बनाया है पीस करके, और आप भी इसे पाउडर बना लीजिए और ये आपके चेहरे पे बहुत अच्छा स्क्रब का काम करता है। आप चाहें तो नारियल को घर पे पीस सकते हैं या फिर मार्केट से खरीद सकते हैं। ये आपके चेहरे पे जितनी भी डेड Skin है उसे निकाल देगा। तो यहाँ पे एक चम्मच भर के नारियल का बुरादा लेना है। अब लास्ट में आपको लेना है दही। दही आपके चेहरे के रंग को निखारेगा, दाग धब्बों को दूर करेगा, कलर को फेयर बनाएगा। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ चम्मच से कम थोड़ा सा दही लिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि ये स्क्रब अच्छे से बन जाए और आपको इसे हफ्ते में दो से तीन बार यूज़ करना है। अच्छे से मिक्स करें, जब आप मिक्स करेंगे तो बिल्कुल क्रीम की तरह ये बनेगा। तो फ्रेंड्स, मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया, आप देख सकते हैं बहुत अच्छा face pack बन के तैयार हो चुका है। इसे आपको हफ्ते में दो से तीन बार लगाना है। जितनी भी डेड Skin है वो निकलेगी, आपके चेहरे पे स्क्रब का काम होगा, face pack का भी काम होगा, चेहरे पे Glow आएगा, दाग धब्बे दूर होंगे, jhaiyan झुर्रियाँ सब ठीक हो जाएंगी, आपकी Skin बहुत अच्छी हो जाएगी। तो अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है, आप देख सकते हैं बहुत अच्छा face pack बन के तैयार हो चुका है। इसे लगाना कैसे है वो देख लेते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स, आज का वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पर भी प्रेस करें ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ उसे आप सबसे पहले देख पाएँ। तो चलिए फटाफट से इसे लगा लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, अपने चेहरे पे इसे पूरे चेहरे पे अच्छे से लगाना है। इसे लगाने से पहले चेहरे को साफ कर लें, उसके बाद इसे पूरे चेहरे पे आप लगा लें। लगाने के बाद आपको इसे छोड़ देना है 10 से 15 मिनट के लिए। उसके बाद आपको मसाज करनी है हल्के हल्के हाथों से। तो आपको इसे 15 मिनट लगा के रखना है। उसके बाद आपको मसाज करनी है 3 से 4 मिनट ऊपर की तरफ हल्के हल्के हाथों से आपको अच्छे से मसाज कर लेनी है। उसके बाद अपने फेस को धो लेना है। इस बात का ध्यान रखिए, अपने चेहरे को गुनगुने पानी से धोना है, नहीं तो साफ़ नहीं होगा। आपको ना गर्म पानी का यूज़ करना है, ना ही ठंडे पानी का यूज़ करना है, नॉर्मल पानी का यूज़ करना है। अपने चेहरे को धो लेना है। आपके चेहरे पे जितनी भी गंदगी है वो निकल जाएगी, आपकी Skin बहुत ही ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं मैंने अपने चेहरे को धो लिया है, मेरी Skin पे बहुत अच्छा निखार आया है। बहुत अच्छी रेमेडी है, आप हफ्ते में सिर्फ दो बार यूज़ कर लीजिए और आपकी Skin पे आप देखेंगे कि आपकी Skin पे बहुत अच्छा निखार आ जाएगा। तो आप इस रेमेडी को यूज़ करना। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना, चैनल पे नहीं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।